Hello friends, welcome to the world of knowledge AL-FATAH classes. मैं हूं आपका दोस्त आरिश अमीन। फ्रेंड्स, जैसा कि हम class 9 के History के सभी चैप्टर्स का सॉल्यूशन वीडियो सीरीज़ कर रहे हैं, जिसमें हमने चैप्टर फर्स्ट को कंप्लीट किया। कंप्लीट नहीं किया, इसको इनकम्प्लीट कहेंगे। इसका part-1 अपलोड किया जा चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के इतिहास की दुनिया class 9th के प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं भौगोलिक खोजों का part-1। part-1 में हमने शॉर्ट क्वेश्चंस और जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस थे, वन वर्ड वाले या जो भी, उसको कवर कर चुके हैं। आज के इस पार्ट में ये part-2 है। part-2 में हम इसके लॉन्ग क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो आइए फ्रेंड्स, बिना देरी करते हुए भौगोलिक खोजों के part-2 लॉन्ग क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या क्वेश्चंस है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स। तो ये हमारा चैप्टर फ्रेंड्स भौगोलिक खोजें। भौगोलिक खोजें आपने क्लास में ज़रूर पढ़ा होगा। फ्रेंड्स, वीडियो देखना ज़रूरी है, लेकिन वीडियो के साथ साथ किताब को भी पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो के साथ साथ आप क्या करें, किताब को ज़रूर पढ़ें। तो आइए फ्रेंड्स, चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर की ओर। फ्रेंड्स, ये हमारा पहला सवाल, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का पहला सवाल, भौगोलिक खोजों का क्या तात्पर्य है, इसने किस प्रकार विश्व की दूरियों को घटाया या दूरियां घटाई। तो भौगोलिक खोजों का मतलब क्या है? तो आइए फ्रेंड्स, इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर इस प्रकार है, विश्व की प्रारंभिक सभ्यताओं के काल से ही व्यापार एवं वाणिज्य परस्पर संपर्क का कारण रहा है। मतलब बिजनेस सेक्टर से, बिजनेस से लोग एक दूसरे से जुड़े रहे हैं। यह व्यापार मुख्यतः एक निश्चित मार्ग के माध्यम से होता था, परंतु विश्व के कई ऐसे क्षेत्र थे जिनमें जनजीवन तो विद्यमान था, लेकिन शेष विश्व से उनका जुड़ाव नहीं था। फॉर एग्जाम्पल अमेरिका, अगर आप अमेरिका वर्ल्ड मैप देखेंगे और अमेरिका को देखेंगे तो नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका का एशिया से कोई भी जुड़ाव नहीं था जब तक भौगोलिक खोज नहीं हुआ। भौगोलिक खोज होने के बाद ही उन दोनों का जुड़ाव हुआ है। जैसे अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तथा एशिया के कुछ हिस्से, इन्हीं क्षेत्रों की समुद्री मार्ग द्वारा खोज हुई और समुद्री यात्रा से इन नए नए देशों का पता लगा, जिसे भौगोलिक खोज कहते हैं। अगर भौगोलिक खोज ना हुआ होता तो इन देशों का पता नहीं चलता। आगे देखेंगे तो भौगोलिक खोजों के कारण विश्व की दूरियां कम हो गई। इसी घटना ने पहली बार लोगों को संसार के वृहद भूखंड से परिचित कराया। मतलब यही एक भौगोलिक खोज है जिसकी वजह से संसार कितनी बड़ी है और कहाँ-कहाँ लोग बसे हैं, इससे परिचित कराया, इससे लोग, अ, अ, लोगों को पता चला और विश्व के देश एक दूसरे के संपर्क में आए। एशिया और यूरोप के विभिन्न सभ्यताओं का जो पहले से अलग थी, परस्पर संपर्क स्थापित हुआ। मतलब जो अलग-अलग देशों में अलग-अलग परंपराएं थीं, सभ्यताएं थीं, सब एक दूसरे के कांटेक्ट में आता है। यूरोप वाले, यूरोप वालों ने अपनी सभ्यता, संस्कृति, धर्म एवं साहित्य का प्रचार प्रसार किया। इसके कारण लोगों में आपसी मतभेद, दोनों तरह के भावनाओं का विकास हुआ। फलतः इस प्रकार की दूरियां कम हुई। मतलब जब प्रचार प्रसार किया अपने धर्म का तो लोगों में वि-, मतभेद भी बढ़ा, लेकिन साथ-साथ विकास भी हुआ। तो इस तरह हम कह सकते हैं भौगोलिक खोज ने क्या किस तरह से विश्व की दूरियां को घटाया। अगर आप अगला सवाल देखें फ्रेंड्स, तो ये हमारा अगला सवाल, भौगोलिक खोजों के कारण की व्याख्या करें। उत्तर भौगोलिक खोजों के निम्नलिखित कारण थे। तो क्या निम्नलिखित कारण थे ये देखेंगे हम फ्रेंड्स। तो आइए आगे देखते हैं।
तो ये हमारा अगला सवाल है फ्रेंड्स, भौगोलिक खोजों के कारण की व्याख्या करें। मतलब व्याख्या करना है कि किस कारण भौगोलिक खोज हुए। तो यहाँ से आंसर लिखा हुआ है फ्रेंड्स, उत्तर है भौगोलिक खोजों के निम्नलिखित कारण थे। क्या क्या कारण थे पॉइंट वाइज यहाँ पे दिया हुआ है। तो पहला पॉइंट हम देखें, धर्म युद्ध। धर्म युद्ध ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में जेरूसलम की घटनाक्रम थी। इसके दौरान ही यूरोपियनों को यह महसूस होने लगा था कि दुनिया के हर पहलू को समझा जाए, अतः भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहन मिला। तो पहला कारण क्या हो सकता है फ्रेंड्स, धर्मयुद्ध हो सकता है। दूसरा है कुस्तुनतुनिया पर तुर्की का आधिपत्य। कुस्तुनतुनिया ऐसा क्षेत्र है फ्रेंड्स जो एशिया को यूरोप से जोड़ता है। कुस्तुनतुनिया अभी इस्तांबुल कहते हैं, अभी कुस्तुनतुनिया नाम का कोई जगह नहीं है, ये पुराना नाम है, अभी का नाम प्रेजेंट नाम उसका इस्तांबुल है। तो कुस्तुनतुनिया पर तुर्की का आधिपत्य होने से यूरोपीय व्यापारियों के लिए इस मार्ग से व्यापार करना ठीक नहीं रहा, क्योंकि तुर्कों ने इस मार्ग से व्यापार के बदले भारी कर वसूलना शुरू कर दिया था, शुरू किया था, जिसका हल ढूंढना यूरोपियनों के लिए आवश्यक था। इस पॉइंट का मतलब ये है फ्रेंड्स कि आप इसको ऐसे इस नक्शे से समझ सकते हैं। मान लीजिए ये यूरोप है और ये एशिया है और ये बीच वाला जो है ये कुस्तुनतुनिया है, तुर्की है। तो इस पर किसका अधिकार हो गया, तुर्की वालों ने इस पर अधिकार कर लिया। अधिकार कर लिया और यूरोप से जो भी बिजनेस होता था, बिजनेस करने के लिए लोग आते थे, वो जो चूंकि ये सिंगल रास्ता था, एक ही रास्ता था, तो इससे तुर्की वाले क्या करते थे, बहुत ज़्यादा टैक्स वसूलने लगे। तो यूरोप को लगा कि अब दूसरा रास्ता खोजा जाए, ये इतना टैक्स देना पॉसिबल नहीं है। तो ये हो गया दूसरा, तुर्की कुस्तुनतुनिया पे अधिकार जमा लिया था। अगला पॉइंट है नए नए आविष्कार। इस काल में हुए नए नए आविष्कारों ने समुद्री यात्रा एवं नौसेना के विकास को आसान कर दिया। कंपास का खोज, दूरबीन, हल्के मजबूत और तेज चाल से चलने वाले नए नए उपकरण। एक ऑप्शन है कमेंट सेक्शन में आप बताएं फ्रेंड्स कि आपके एक चैप्टर में दिया हुआ तेज साल तेज चाल से चलने वाले जहाज़ का क्या नाम है, वो आप कमेंट सेक्शन में उसका आंसर बताएं। उपकरणों एवं साहस के बल पर यूरोपीय नाविकों ने अटलांटिक एवं भूमध्य सागर में अपने जहाज़ उतारे, फलस्वरूप भौगोलिक खोजें हुई। अगर जहाज़ ना होता, कंपास ना होता, तो इतने दूर तक समुद्र में सफ़र कर पाना मुश्किल नहीं था। तो नए नए आविष्कार का भी बहुत बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा है। अगला पॉइंट देखें तो अब पुर्तगाल के राजकुमार और स्पेन की महारानी का सहयोग। पुर्तगाल के राजकुमार हेनरी द नेविगेटर तथा स्पेन की महारानी इसाबेला ने भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहन दिया तथा जाने का खर्च आदि देकर विदा किया। अगर वो राजा, पुर्तगाल के राजा हेनरी द नेविगेटर ने पैसा नहीं दिया होता तो पुर्तगाल के नाविक अपने जहाज़ों को लेकर समुद्र में नहीं उतरते। इसी तरह स्पेन की महारानी इसाबेला ने भी बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन दिया, जिस वजह से भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहन मिला और लोगों में हिम्मत जुटी और उन्होंने भौगोलिक खोज को अंजाम दिया। तो ये इतने पॉइंट हो सकते हैं फ्रेंड्स, व्याख्याएं हैं, भौगोलिक खोजों का कारण है। अगला सवाल अगर आप देखें फ्रेंड्स तो यहाँ पे अगला तीसरा सवाल, तो ये हमारा तीसरा सवाल है फ्रेंड्स। अगला सवाल, नए अनावेशित भूभाग को विश्व के मानचित्र पर अंकित करें और यह बता दें कि भौगोलिक खोजों से पूर्व आप यदि यूरोप में होते तो भारत से किस प्रकार व्यापार करते। तो उत्तर होगा नए अनावेशित भूभागों में क्या क्या है। सबसे पहले भूभाग को दर्शा देते हैं क्या है फ्रेंड्स। तो कोलंबस ने अमेरिका की खोज कब की, 1942 ईस्वी में की। अगर आप नक्शा देखें, भारतीय नक्शा, तो ये यूरोप का क्षेत्र है, ये अफ्रीका आ जाता है, सॉरी ये एशिया हो जाता है, ये अफ्रीका हो जाता है, ये यूरोप है, और ये नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और ये यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पड़ जाता है। तो इस तरह से आप देखें तो नक्शा है फ्रेंड्स, और कुछ पॉइंट है यहाँ पे लिखा हुआ। कोलंबस ने अमेरिका की खोज 1942 में की। बार्थोलोम्यो डियाज ने केप ऑफ गुड होप को का खोज कब किया? चौदह सौ अठासी ईस्वी में किया। वास्को डी गामा ने कालीकट चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में प्रवेश किया। कैप्टन कुक ने ऑस्ट्रेलिया की खोज की। और सवाल पूछ रहा था भौगोलिक खोज से पूर्व यदि मैं यूरोप में होता, वैसे तो इस सवाल का जवाब आपको खुद करना चाहिए, लेकिन अगर मैं बताऊं तो मैं यूरोप में होता तो मैं जिस जिस तरह से कोलंबस अपनाया था, चलकर जहाज़ लेकर आया था, वैसे ही मैं भी भारत आता और व्यापार करता। यह हमारा अगला सवाल है फ्रेंड्स, अंधकार युग से क्या समझते हैं? अंधकार युग से बाहर आने में भौगोलिक खोज ने किस प्रकार मदद की? तो मध्यकालीन यूरोपीय इतिहास के अध्ययन से पता चलता है कि काल सामंती प्रवृत्तियों का काल था। इस काल ना तो व्यापार वाणिज्य गतिशीलता और ना ही धर्म का स्वरूप उदार एवं मानवीय था। पृथ्वी के विषय में ज्ञान अत्यल्प एवं अंधविश्वास से युक्त था। भौगोलिक ज्ञान सीमित था अर्थात समुद्री व्यापार भी सीमित था। उस वक्त कोई जानकारी ही नहीं थी लोगों के पास, तो इसलिए कहा जा सकता है कि मध्यकालीन का दौर क्या था, अंधकार का दौर था। पृथ्वी के अगर आप आगे देखें, पृथ्वी के विषय में ज्ञान अत्यल्प था, अंधविश्वास युक्त था, भौगोलिक ज्ञान सीमित था, समुद्री समुद्रिक व्यापार भी सीमित था। उस समय लोगों को विश्वास था कि अधिकतम दूरी जाने पर पृथ्वी के किनारे से गिरकर अनंत में विलीन हो जाना पड़ेगा। यही युग अंधकार युग के नाम से जाना जा सकता है, क्योंकि उस वक्त किसी को कोई जानकारी ही नहीं थी। आगे अगर देखें तो अंधकार युग से बाहर आने में भौगोलिक खोजों का महत्वपूर्ण स्थान है। भौगोलिक खोजों के कारण आपसी जानकारी मिली, लोग एक दूसरे के निकट आए, एशिया और यूरोप की सभ्यताओं का मेल हुआ और एक दूसरे की सभ्यता और संस्कृति से परिचित हुआ। ईसाई धर्म का प्रचार अफ्रीका, एशिया, अमेरिका में किया गया। इस धर्म के व्यापार प्रचार ने चर्च प्रभु प्रभुसत्ता को कम किया। भौगोलिक खोजों के कारण हुई ज्ञान में वृद्धि से धर्म पर भी प्रभाव पड़ा। कितने ही स्थलों पर अंधविश्वासों का खंडन हुआ। इस प्रकार लोग अंधकार युग से बाहर आए। तो ये हमने कंप्लीट किया फ्रेंड्स। ये हमारा आखिरी सवाल है इस चैप्टर का। भौगोलिक खोजों के परिणामों का वर्णन करें, इसने विश्व पर क्या प्रभाव डाला? भौगोलिक खोजों के दूरगामी परिणाम हुए जो निम्नलिखित हैं, ये निम्नलिखित हैं। तो पॉइंट वाइज यहाँ पे दिया हुआ है फ्रेंड्स, आइए देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। व्यापार वाणिज्य, व्यापार वाणिज्य पर प्रभाव। नए देश की खोज में नए व्यापारिक संपर्कों ने यूरोपीय व्यापार वाणिज्य शोषण से यूरोपीय देश समृद्ध होने लगे। हुंडी, ऋण पत्र आदि का व्यापारिक शाख का विकास हुआ। इसमें अस्सी वर्षों तक यूरोपीय अर्थव्यवस्था पर यूरोपीय अर्थव्यवस्था चांदी पर रही, मतलब बहुत ज़्यादा पैसा कमाया। औपनिवेशिक साम्राज्यों का विकास, साम्राज्यवाद का विकास जारी रहा। England, Holland, Sweden, Denmark, France आदि देशों में कंपनियां स्थापित हुई, बहुत ज़्यादा उन लोगों का फायदा हुआ। अगला पॉइंट देखें तो वाणिज्यवाद का विकास हुआ। इसके फलस्वरूप आधुनिक पूंजीवाद का विकास हुआ। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोने चांदी की लूट हुई। अगला देखें दास व्यापार का विकास हुआ। तो व्यापार में मानव श्रम की महत्ता ने दास व्यापार को प्रोत्साहित किया। गुलामों को जंगल काटने, कृषि कार्य कराने के लिए मजदूरों की खरीद बिक्री होती थी। अगला और लास्ट पॉइंट देखें तो ईसाई धर्म का प्रसार। यूरोप वाले उपनिवेशों में ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार किया। तो फ्रेंड्स यहाँ तक हमने देखा फ्रेंड्स भौगोलिक खोजों के क्या परिणाम हुए, उनका वर्णन भी हमने कर दिया, क्या प्रभाव पड़ा वो भी हमने देख लिया। और यहाँ पे हमारा ये चैप्टर जो होता है कंप्लीट हो जाता है, चैप्टर फर्स्ट भौगोलिक खोज class 9th का।
अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक कीजिएगा। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है फ्रेंड्स, तो आप एक लाइक तो ज़रूर कर सक कर ही सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.